नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित शुक्ला एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम जो चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं उस चैप्टर का नाम है DIFFERENTIABILITY। अभी तक हमने LIMITS और CONTINUITY कर चुके हैं, तो अब उसके बाद जो हमारा अगला चैप्टर आ रहा है उसका नाम क्या है, DIFFERENTIABILITY। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, है ना, DIFFERENTIABILITY। तो आज जो हम इसमें कवर करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज इस क्लास की इंट्रोडक्शन। ठीक, यदि आपने आज का लेक्चर देख लिया तो समझ लीजिए ये आपको टोटल ऑल अराउंड पूरे चैप्टर में हेल्प करने वाला है। DIFFERENTIABILITY, DIFFERENTIABILITY के अलावा हम इसे डेरिवेबिलिटी भी बोलते हैं, डेरिवेबिलिटी। ठीक, देखिए शब्दों में पकड़न आपको होनी चाहिए कि कैसे शब्द क्या है, क्योंकि शब्द कोई से भी यूज किए जा सकते हैं, DIFFERENTIABILITY, डेरिवेबिलिटी। तो शब्द यदि आपको पता रहेंगे, यदि शब्दों का आपको नॉलेज रहेगा तो आप उन चीज़ों को और अच्छे से यूज कर पाएंगे, समझ पाएंगे। ठीक, तो देखिए DIFFERENTIABILITY और डेरिवेबिलिटी को जब शुरू करेंगे तो सबसे पहला सवाल तो यही है कि DIFFERENTIABILITY का मीनिंग क्या है, है ना। हम इस चैप्टर को जब शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहली चीज़ तो जो बात हमारे सामने है कि DIFFERENTIABILITY का मीनिंग क्या है। तो मैं अभी, क्योंकि अभी चैप्टर शुरुआत हुआ है, तो नॉर्मली यदि इसकी मीनिंग पे बात करें, है ना, नॉर्मल मीनिंग पे, नॉर्मल मीनिंग पे बात करें तो इसका मतलब होता है ability, ability to get differentiate, ability to get differentiate. कहने का तात्पर्य है, कहने का तात्पर्य है कि कोई भी फंक्शन डिफरेंशिएशन उसका हो सकता है कि नहीं हो सकता है, यानी कि उस फंक्शन का d by D x संभव है कि नहीं, ये बात आपको कौन बताता है, DIFFERENTIABILITY। ठीक, अब जैसे कि यदि हम बात करें कि हमने, अ, d by D x बोला है, तो आप जानते हैं सभी फंक्शन का d by D x थोड़ी निकालेंगे। हो सकता है किसी का d by D t निकाल रहे हो, किसी का d by D r निकाल रहे हो। तो यहाँ पे d by D x कहने का मतलब ये है कि हम सभी functions का क्या चेक करना चाह रहे हैं, डेरिवेटिव। क्या चेक करना चाह रहे हैं, डेरिवेटिव। इन सबको क्या कहा जाता है, डेरिवेटिव कहा जा रहा है। तो हमारे पास जो सबसे पहला टॉपिक आया है DIFFERENTIABILITY को समझने के लिए, जिस पहले स्पेलिंग या पहले वर्ड की जिसकी हमें मीनिंग पता होनी चाहिए, वो वर्ड कौन है, खुद अपने आप में डेरिवेटिव। तो DIFFERENTIABILITY को समझने के लिए सबसे पहली डेफिनेशन जो हम उठाने जा रहे हैं वो क्या है, डेरिवेटिव। ठीक, अब लोग बागों को बड़ा डाउट रहता है ये डेरिवेटिव क्या है साहब। तो देखिए डेरिवेटिव का मतलब होता है, आप सभी जानते हैं, डेरिवेटिव का मतलब होता है डिफरेंशियल कॉफिशिएंट। डिफरेंशियल कॉफिशिएंट अब ये डिफरेंशियल कोएफिशिएंट, जैसा कि मैंने कहा शब्दों में पकड़ बनाई है साहब, है ना, मैथ्स में शब्दों में जिसके पास पकड़ है ना, तो वो समझ लीजिए उसने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, उसको सब समझ में भी आ गया कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक। तो डेरिवेटिव का मतलब क्या होता है, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट, और डिफरेंशियल कोएफिशिएंट का मतलब होता है dy by D x, ठीक, यानी कि डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव का मतलब डिफरेंशियल कोएफिशिएंट, और जिसको हम लिखते कैसे हैं, dy by D x. Yes, तो dy by d x is nothing, it is also called derivative, it is also called differential coefficient, और हम इसी की बात कर रहे हैं। और एबिलिटी टू गेट डिफरेंशिएट में, यानी कि जिसका डेरिवेटिव क्या हो, संभव हो, तो डेरिवेटिव मतलब जिसका dy by D x संभव हो। यदि उसका dy by D x संभव है तब हम बोलते हैं कि वो फंक्शन कैसा है, डिफरेंशिएबल है। धीरे धीरे और बात करेंगे, अभी तो शुरू किया है, ठीक। तो आपको डेरिवेटिव का मतलब समझ में आया होगा। यदि थोड़ी बहुत कसर रह गई है कि ये dy by D x है क्या, तो देखिए जैसे मैं मान लो आपके लिए एक ये रहा हमारा एक्स वाई प्लेन, ठीक, ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है, ठीक। अब एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक कर्व बनाया, ये रहा मेरा एक कर्व, ठीक। इस कर्व के किसी भी एक पॉइंट से, मान लीजिए ये रहा वो पॉइंट है ना, इस पॉइंट से मैंने एक टेंजेंट बनाई, ये रही टेंजेंट, ठीक। इस टेंजेंट का मैं क्या निकाल रहा हूँ भाई साहब, रोटेशन, यानी कि मैं इसका एंगल निकाल रहा हूँ। एंगल बोले तो मैं इसका क्या निकाल रहा हूँ, थीटा। थीटा का जिस दिन मैंने टेन ले लिया है ना, यानी कि मैंने टेन थीटा निकाल लिया, that tan theta is nothing but dy by dx. इसी टेन थीटा को हम क्या बोलते हैं, dy by dx बोलते हैं। इसके एंगल का जो थीटा है उस थीटा का क्या लेना है हमें, टेन थीटा यानी कि टेंजेंट, उसी को हम क्या बोलते हैं, dy by dx या फिर डेरिवेटिव। इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, डेरिवेटिव। तो आप बोलेंगे साहब इसको तो स्लोप भी कहते हैं। जी हाँ, इसको स्लोप भी कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं। तो साहब इसको तो हम एम से भी दर्शाते हैं। जी हाँ, हम इसको एम से भी दर्शाते हैं। ये सारी बातें एक ही चीज है, यूज करने के अलग-अलग तरीके हैं, ठीक। तो ये स्लोप है, स्लोप यानी टेन थीटा निकाल रहे हैं, टेन थीटा यानी कि हम dy by D x निकाल रहे हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, डेरिवेटिव बोलते हैं। और डेरिवेटिव को हम क्या बोलते हैं, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट, ठीक। डेरिवेटिव या फिर इसको और क्या बोलते हैं, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट, ये लिख दिया मैंने डिफरेंशियल कोएफिशिएंट। अच्छा, और ये जो निकाला जा रहा है ना, ये डेरिवेटिव एट गिवन पॉइंट, यानी कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, है ना, हर जगह पे नहीं। जब डेरिवेटिव निकाला जाता है तो किसी एक पॉइंट पे निकाला जाता है, इस बात पे ध्यान रहे। जैसे इस पॉइंट से टेंजेंट होके निकली है ना, तो इस पॉइंट का हम क्या निकाल रहे हैं, dy by D x, यानी कि डेरिवेटिव निकाल रहे हैं इस फंक्शन का। यदि इस फंक्शन का मैंने नाम रख दिया y बराबर एफ ऑफ एक्स, ये फंक्शन का ग्राफ है जिसके फंक्शन के किसी एक पॉइंट से हमने क्या बनाई है, टेंजेंस। उस टेंजेंट का हमने क्या निकाला, थीटा। थीटा का हमने क्या ले लिया, टेन थीटा, और tan theta is nothing but d y by d x, और इसी को हम क्या बोलते हैं, स्लोप, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आई होगी।
अच्छा, अब यहाँ पे हमने टेंजेंट की बात करी दी है, तो हमारी फर्स्ट डेफिनेशन अभी हमने कौन सी उठाई थी, डेरिवेटिव। अब सेकंड डेफिनेशन हम टेंजेंट ही उठा लेते हैं, ठीक। और ये सारी बातें हम DIFFERENTIABILITY के लिए कर रहे हैं। तो दूसरी जो मुख्य डेफिनेशन हमारे सामने आ गई है, उस डेफिनेशन का नाम क्या है भाई साहब, टेंजेंट, ठीक, टेंजेंट। अब ये टेंजेंट क्या होता है? टेंजेंट के लिए आपने कई सारी डेफिनेशंस पे बात करी होंगी, इसकी वेरियस डेफिनेशंस आप सब जानते होंगे, आप सब मैथ्स के स्टूडेंट हैं, है ना। तो वेरियस डेफिनेशंस कईयों को पता होगा। जैसे कई लोग बोलते हैं कि सर्कल के किसी एक पॉइंट को छू के जाने वाली लाइन टेंजेंट कहलाती है, बिल्कुल, तो मैं उसको यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, a line which passes through या फिर, अ, टचेस, है ना, टच भी लिख सकते हैं, only one point, only one point of a circle, है ना, उस लाइन को हम क्या बोलते हैं, टेंजेंट बोलते हैं, ठीक। ये डायग्राम बना देता हूँ, ये रहा मेरा यदि सर्कल, तो इस सर्कल के किसी भी एक पॉइंट, ये रहा एक पॉइंट, और इस एक पॉइंट को छू के जाने वाली लाइन को हम क्या कहते हैं, टेंजेंट बोलते हैं। तो ये जो हमारी लाइन है, मान लो मैंने इस लाइन का नाम दिया एल वन, तो हमारी एल वन is tangent. क्यों? क्योंकि ये सर्कल को सिर्फ कितने पॉइंट पे टच करके जा रही है, सिंगल पॉइंट पे टच करके जा रही है भाई सब, सिंगल पॉइंट पे। इस बात का ध्यान रखें, उसी लाइन को हम क्या बोलते हैं, टेंजेंट बोलते हैं। अच्छा, सर्कल के लिए क्यों, क्यों ना मैं सर्कल के आगे स्लैश मार के, आपको पता है कि ये डेफिनेशन किसी भी कर्वेचर में यूज हो सकती है। किसी भी कर्वेचर बोलने का मतलब क्या है कि मान लीजिए कल को मैंने बोला वो ग्राफ कुछ इस तरीके का था, ठीक, तो मैंने बोला कि भैया इस पॉइंट पे टेंजेंट, तो इस पॉइंट पे भी तो टेंजेंट ऐसे बना देंगे, ठीक, चाहे तो इस पॉइंट पे टेंजेंट ऐसे बना देंगे, चाहे तो इस पॉइंट पे टेंजेंट ऐसे बना देंगे। तो हर वो लाइन है ना, हर वो लाइन जो कि किसी भी पर्टिकुलर ग्राफ के किसी एक पॉइंट को छू के जा रही है, तो वो लाइन हमारे लिए क्या कहलाएगी, टेंजेंट कहलाएगी। ये बात आपको समझ में आई होगी। एक और डेफिनेशन मार्केट में बड़ी फेमस रहती है इसकी भाई साहब, कौन सी डेफिनेशन आपने सुना होगा, a line, a line perpendicular, a line perpendicular to normal ना, नॉर्मल रे या फिर नॉर्मल, तो वो लाइन जो कि नॉर्मल के परपेंडिकुलर होती है, that is also called what, tangent. उस लाइन को भी हम क्या बोलते हैं, टेंजेंट। अब कईयों को ये डेफिनेशन उनको ज्यादा समझ में आई होगी जिन लोगों ने फिजिक्स में बहुत अच्छी मेहनत करी होगी, और फिजिक्स में मेहनत नहीं भी करी हो तो आप लोगों ने याद होगा, आप लोगों ने, अ, क्या बोलते हैं, mirror equation, lens formula, curvature और इन सब चीज़ों को पढ़ा होगा फिजिक्स में, है ना। आपने ऑप्टिक्स पढ़ा होगा, रे ऑप्टिक्स। तो रे ऑप्टिक्स में एक स्फेरिकल मिरर टाइप की चीज़ होती थी, ठीक। मान लीजिए मैंने अभी कॉन्केव मिरर उठा लिया, ठीक, इधर से मैंने पॉलिश कर दिया। तो कॉन्केव मिरर में ये प्रिंसिपल एक्सिस हुआ करती थी, याद आ रहा हो। ये स्फेरिकल मिरर है, है ना। स्फेरिकल मिरर कहने का मतलब क्या है, मैं देखिए अच्छे से ड्रॉ कर दे रहा हूँ इसको। स्फेरिकल मिरर यानी कि जब मैं इसको एक्सटेंड करूंगा तो ये एक स्फीयर का रूप ले रहा है एक्चुअली, ठीक, क्योंकि ये स्फीयर का ही एक पार्ट रहता है, ये बात आपको याद होगा। स्फीयर बोले तो ये बिल्कुल सर्कल का थ्री डी मॉडल स्फीयर, ठीक। अब हम इसमें क्या करने जा रहे हैं, हमने कहा कि मान लीजिए ये रे ऑफ लाइट आई, ठीक, ये आपकी रे ऑफ लाइट है, ये तो प्रिंसिपल एक्सिस है, इसका नाम लिख दे रहा हूं मैं ताकि किसी बच्चे को कंफ्यूजन ना हो, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक, ये प्रिंसिपल एक्सिस है। ये रे ऑफ लाइट आई। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, क्या दिख रहा है भाई साहब, कि ये पॉइंट पे टच करी और ये सिलेंडर फॉर्म में है, सिलेंडर फॉर्म में बोल रहा हूँ, कर्व फॉर्म में है, तो इससे मैंने एक क्या बनाई, ये इस तरीके से एक लाइन पास होके गई, सिर्फ वो इस पॉइंट को टच करके जा रही है। अब इस पॉइंट के परपेंडिकुलर मैंने एक लाइन अंदर ड्रॉ करी, ठीक, आपको दिख रहा होगा कि ये बिल्कुल दोनों क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, ठीक। तो ये जो रे है ना, ये वाली जो रे है, इसको जिसको मैं ग्रीन कलर का बना रहा हूँ, ये रे जो आपकी कहलाएगी, ये कौन सी रे है, नॉर्मल है, इसी को हम नॉर्मल बोलते हैं ना, नॉर्मल। और नॉर्मल के परपेंडिकुलर यानी कि 90 डिग्री में जो खड़ी है ये वाली लाइन, ये वाली लाइन कौन सी लाइन कहलाएगी आपकी, टेंजेंट कहलाएगी, ठीक। अच्छा, अब वहां पे आपको याद होगा फिजिक्स में क्या हम कारनामा किया करते थे। कारनामा हमारा ये होता था कि पहले हम एक टेंजेंट ड्रॉ करते थे, उस टेंजेंट से हम नॉर्मल बनाते थे, उस नॉर्मल से अब हम ये जो इंसिडेंट रे आई है, आप इसको इंसिडेंट रे बुलाते थे, याद होगा। बोले सर आप मैथ्स पढ़ा रहे हैं कि फिजिक्स, नहीं मैं बताना चाह रहा हूँ कि क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं। इंसिडेंट रे जब आई तो इंसिडेंट रे अब इसका एंगल मान लीजिए जो भी हो, तो उस एंगल को हम इस नॉर्मल के बेसिस पे नापते थे और उसी एंगल से रिफ्लेक्ट करा देते थे, ये रहा एंगल। तो हमें नॉर्मल की जरूरत पड़ती थी, तो नॉर्मल के परपेंडिकुलर जो लाइन रहती थी वो क्या कहलाती थी, टेंजेंट। ये आपको समझ में आया होगा मेरे ख्याल से ना, ये ऑप्टिक्स की बातें हैं, मेरा काम यहाँ ऑप्टिक्स पढ़ाना नहीं है अभी, मेरा काम ये है कि आपको दिख रहा होगा एक रही नॉर्मल और एक रही टेंजेंट, और इसीलिए मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखी है a line perpendicular to normal, वो लाइन जो कि नॉर्मल लाइन के, नॉर्मल लाइन के परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर समझ रहे हो ना, यदि ये लाइन है तो ये रही आपकी परपेंडिकुलर, तो वो लाइन जो कि नॉर्मल लाइन के परपेंडिकुलर है उसे भी हम क्या बुलाते हैं, टेंजेंट बुलाते हैं। या फिर वो लाइन जो भी किसी भी कर्व को सिर्फ एक पॉइंट से छू के जाती है उस लाइन को भी हम क्या बुलाते हैं, टेंजेंट बुलाते हैं। तो ये तो भाई साहब बहुत सारी वेरियस डेफिनेशन इस तरीके से आप बता सकते हो, लेकिन मुद्दा क्या है, है ना, मेन डेफिनेशन क्या है, तो मेन डेफिनेशन पे बात करता हूँ मैं। मेन डेफिनेशन जो इसकी मेन डेफिनेशन है उस पर जरा बात कर लें।
तो देखिए मेन डेफिनेशन क्या है। मान लीजिए ये रहा हमारा एक्स वाई प्लेन, ठीक, इस एक्स वाई प्लेन में ये रहा मेरा ग्राफ, ठीक, और ये जाहिर सी बात है किसी y बराबर एफ ऑफ एक्स का ग्राफ है, कोई फंक्शन का ग्राफ ही है ये, ठीक। इस फंक्शन में मुझे क्या बनाना है, टेंजेंट बनाना है। इस फंक्शन में, इस फंक्शन का जो ग्राफ दिख रहा है इसमें मुझे क्या ड्रॉ करना है, टेंजेंट। मुझे किसी भी पॉइंट से यदि टेंजेंट पास करना है, मान लीजिए अभी तो मैंने एक लाइन पास करी, ये रही वो लाइन, इस लाइन की लेंथ जो है भाई साहब इनफाइनाइट है ना, इसकी जो लेंथ है वो क्या है, इनफाइनाइट लेंथ की एक लाइन ड्रॉ करी है मैंने। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ये लाइन का इसको रूप भी दे दिया, ठीक। इस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, आप सभी अच्छे समझ गए होंगे, सीकेंट, है ना। इस लाइन को हम क्या बुलाते हैं, सीकेंट। इस पॉइंट को अब मैं फिक्स कर रहा हूं, है ना, इस पॉइंट को मैं जैसे ही फिक्स करूंगा, अब मैं क्या करूंगा, यहां पे धीरे से हिंज करते हुए इस लाइन को नीचे नीचे फोर्स लगाऊंगा, है ना, मैं नीचे की ओर फोर्स लगा रहा हूं। जैसे ही नीचे फोर्स करूंगा तो ये टर्न होते हुए नीचे आएगी, यानी कि बाहर की तरफ निकलने लग जाएगी। अभी ये कर्वेचर को दो पॉइंट पे छू रही है, दो पॉइंट पे छूने वाली लाइन को हम क्या बोलते हैं, सीकेंट। जैसे मैं इसमें फोर्स लगाऊंगा, नीचे करते जाऊंगा, नीचे करते जाऊंगा, तो ये बाहर आती जाएगी। इतनी बात समझ में आई। मान लीजिए ये मैंने ये इस तरीके से ये है ना, ये नीचे आ गई, देख रहे हो आप। तो ये जो पॉइंट था, ये पॉइंट शिफ्ट होके कहां पे आ गया, यहां पे आ गया। तो यानी कि शिफ्ट करते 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 एक ऐसा पॉइंट आएगा, एक ऐसा पॉइंट आएगा जब ये इस कर्व को सिर्फ एक ही पॉइंट से छू के जा रही होगी, and that will be our tangent. उसी को हम क्या बुलाएंगे, टेंजेंट बुलाएंगे। यानी कि आप देख रहे हैं जो हमारी सीकेंट है, सीकेंट इतनी सारी सीकेंट है, यानी कि इस ग्राफ से जो भी है, यानी कि अब मैं जैसे ही इसको और ज्यादा फोर्स लगा दूंगा तो मेरी इस तरफ से सीकेंट तैयार हो जाएगी, ये इधर वाली सीकेंट तैयार हो गई, ठीक। यानी कि सिर्फ एक ही लाइन आ सकती है, बाकी जितनी भी लाइनें हैं वो सब किसका रोल निभा रही है, सीकेंट का रोल निभा रही है। तो सीकेंट का जो बिल्कुल लिमिट वाला केस है, यानी कि जो लिमिटिंग केस है, वो कौन सा कहलाता है आपका, टेंजेंट। इसीलिए आप यहाँ पे इसकी मुख्य डेफिनेशन क्या है भाई साहब, नोट बना के लिख सकते हैं कि tangent is nothing but the limiting case of secant, ठीक। Tangent is limiting case of secant, ठीक। ये डेफिनेशन क्यों बता रहे हो सर, इससे क्या, इससे आपको मदद मिलेगी क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ DIFFERENTIABILITY को समझने में, इसलिए मैंने ये डेफिनेशन उठाई, ठीक। तो टेंजेंट क्या है भाई साहब, टेंजेंट है लिमिटिंग केस ऑफ सीकेंट। इतनी सारी सीकेंट में एक लौती बच जाती है टेंजेंट, जब वो दो पॉइंट से छूते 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 सिर्फ एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसमें से जब वो लाइन पास आ-, पास होगी, तब जाके उस सीकेंट का नाम कैसे बदल जाता है, टेंजेंट का। तो ये सीकेंट का ही लिमिटिंग केस कहलाता है भाई साहब। तो tangent is nothing but the limiting case of secant. तो ये है आपके, अ, मेन डेफिनेशन किसकी भाई साहब, टेंजेंट की।
ठीक, तो टेंजेंट की मेन डेफिनेशन यही है। देखिए जब, अ, जैसे, अ, इंटरव्यू वगैरह होता है, मैथ्स में भी इंटरव्यू होते हैं, आप यदि किसी को बता रहे हैं, है ना, आप किसी को बता रहे हैं, कोई आपसे पूछ रहा है भैया टेंजेंट क्या है, और आपने उससे बोल दिया कि वो लाइन जो एक पॉइंट से छू के जाती है, है ना, किसी भी कर्वेचर को, that is tangent. तो ये डेफिनेशन दुनिया जानती है, पर ये एक्चुअल डेफिनेशन नहीं है। वो आपको देखना चाह रहा है कि आपके अंदर क्या क्वालिटीज है, आपसे समझना चाह रहा है। तो ये डेफिनेशन आपको मदद करेगी क्या कि tangent is nothing but the limiting case of secant. आपको दिख रहा होगा कि कैसे बन रही है टेंजेंट, ठीक। और वो जो हम डेफिनेशन बोलते हैं कि वो लाइन जो कि कर्वेचर को किसी एक पॉइंट से छू के जाती है, जब इस वे में हम बोलते हैं तो हम एक तरीके से बता रहे हैं कि टेंजेंट का यूज क्या है, लगभग उसमें एक यूज दिखाई देता है, ठीक। लेकिन इस डेफिनेशन में कैसे टेंजेंट बन रही है वो समझ में आता है, आपको समझ में आएगा धीरे धीरे जब आप इसको यूज करने लग जाएंगे। तो tangent is nothing but the limiting case of secant, it is the actual definition of tangent, ठीक। और भी डेफिनेशन मैं बाकी पीछे बता ही चुका हूं, ठीक। चलिए, तो हमारा जो पॉइंट है हम उस पर आ जाएं, classical definition of DIFFERENTIABILITY, classical definition of DIFFERENTIABILITY, ठीक। इसको समझना बहुत जरूरी है, आज भी हम इसी को यूज कर रहे हैं तो इसी को समझते हैं, ठीक। अब मान लीजिए ये रहा आपका कर्व, ठीक, ये रहा आपका कर्व, कर्वेचर, और ये रही आपकी एक्स एक्सिस, ठीक। इसमें भी हम वही सीकेंट सीकेंट वाला गेम खेलेंगे, ठीक, इसीलिए मैंने वहां पे पीछे बताया। मान लीजिए मुझे इसके किसी पॉइंट में टेंजेंट बनाना है, suppose this point is here, I am representing it by a dot, ठीक। और ये जो पॉइंट है आपका एक्स एक्सिस में मान लीजिए एक्स बराबर ए है ना, ये आपकी एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस, ठीक। तो जाहिर सी बात है ये एक्स एक्सिस है तो साहब ये वाई एक्सिस आएगी, बिल्कुल ये रही आपकी वाई एक्सिस। तो क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ DIFFERENTIABILITY हमसे क्या कहती है साहब, ठीक। तो सीकेंट सीकेंट वाला गेम खेलने के लिए सभी तैयार हो गए होंगे मेरे ख्याल से। तो देखिए इसके किसी भी पॉइंट से मैंने ये लाइन गुजारी, ठीक। तो ये आप जानते हो इसको क्या बोल रहे थे हम, सीकेंट बोल रहे थे, है? और ये पॉइंट क्या है आपका, एक्स बराबर ए ऑन एक्स एक्सिस। अब जैसे ही मैं इस सीकेंट को पुश करूंगा, यानी कि नीचे की तरफ इसको करूंगा, नीचे की तरफ फोर्स लगाऊंगा, नीचे की तरफ फोर्स लगाने के कारण क्या होगा भाई साहब, फोर्स लगाऊंगा तो ये धीरे धीरे खिसकता जाएगा। ये जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट पहले यहाँ आएगा, फिर यहाँ आएगा, क्योंकि एक लाइन फिर यहाँ से जा रही होगी, फिर ये पॉइंट यहाँ आएगा। ऐसे धीरे धीरे एक पॉइंट ऐसा आएगा जब ये जो सीकेंट है किसमें बदल जाएगी, टेंजेंट में बदल जाएगी। सपोज मैं एक और लाइन बना देता हूँ, दूसरे कलर से बनाऊंगा, अ, ये वाले कलर से। देखिए ये, ठीक, ये वही लाइन है ना, यही वाली लाइन है जिसको मैं इधर बनाया। ये खींचते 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 अब यहाँ पे टच कर रही है, ठीक। अब सपोज कर लीजिए, अपने माइंड पे इमेजिन करिए कि जैसे अब मैं इसको और मैंने नीचे की तरफ फोर्स लगाया, ये कैसे बदल जाएगी, एक टेंजेंट में बदल जाएगी। बात समझ में आई? मान लीजिए ये ही वो आखिरी सीकेंट है जिसके तुरंत बाद जो पॉइंट आएगा वो कैसे बदल जाएगा, टेंजेंट में। तो इस सीकेंट का ये जो पॉइंट है, suppose this point is nothing but A plus H, है ना। और याद रखिए ए प्लस एच इस ए के बहुत करीब में है। बहुत करीब में कहने का मतलब ये, आपको हाँ डायग्राम में तो आपको इतना जगह दिख रहा होगा, लेकिन आप इमेजिन करिए कि ये जैसे जैसे पॉइंट शिफ्ट हो रहा है, ये पॉइंट यहाँ नहीं, ये पॉइंट यहाँ कहीं बिल्कुल इसके बगल में खड़ा हुआ है। ये जो ए प्लस एच है ये इसके बिल्कुल बगल में खड़ा हुआ है, ठीक। और जैसे ही, है ना, यानी कि एच डिस्टेंस है, यही वो डिस्टेंस है एच, ये एच जैसे जैसे छोटा होता जाएगा, जैसे जैसे छोटा होता जाएगा, ये जो पॉइंट है ये इसके करीब आता जाएगा, और एक समय ऐसा आएगा जब ये इसके बिल्कुल ऊपर आ जाएगा, ठीक। और जैसे ही इसके ऊपर आ जाएगा उस दिन ये लाइन कैसी बन जाएगी, वो सीधी वाली लाइन टेंजेंट में बदल जाएगी। हमें क्या बात करनी है, तो देखिए हम यहाँ पे जो बात करना चाह रहे थे वो यही कि हमें क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ DIFFERENTIABILITY पे बात करनी है। इतना तो आपको समझ में आ जाएगा कि जैसे जैसे सीकेंट ये आते जाएगी, नीचे आते जाएगी, ये पॉइंट भी शिफ्ट होता जाएगा, क्योंकि एच कैसा होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। छोटा होते होते वो एक समय जिस दिन जीरो हो जाएगा एच, उस दिन ये और ये एक ही जगह पे मिलेंगे, ठीक, एक ही जगह पे लाई करेंगे। तब उस दिन हम कह लेंगे कि हमें क्या मिल गई, हमारी टेंजेंट मिल गई। अब क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ DIFFERENTIABILITY हमसे क्या कहती है, वो हमसे कहती है मान लीजिए सपोज ये पॉइंट x बराबर है और ये फंक्शन मान लीजिए मैंने बोला y बराबर एफ ऑफ एक्स, मैंने क्या बोला एफ ऑफ एक्स। यदि आपको टेन थीटा की मतलब नहीं समझ में आ रही है, अच्छा एक बात और, क्योंकि मैं राइट साइड, ये राइट साइड कहलाएगा, ये लेफ्ट साइड कहलाएगा, जो मेरी टेंजेंट बनेगी वो राइट साइड से बनेगी, तो राइट साइड से टेंजेंट बनेगी तो मैं उसको क्या बोलूंगा, राइट हैंड टेंजेंट, क्योंकि राइट साइड से बनेगी। तो जैसे ये पॉइंट इधर शिफ्ट होगा तो जो टेंजेंट निकल के आएगी, है ना, यहाँ पे जो टेंजेंट निकल के आएगी ये आपकी राइट हैंड टेंजेंट कहलाएगी, है ना। ये लाइन ये जो इधर को बनेगी ये राइट हैंड टेंजेंट होगी, राइट हैंड टेंजेंट। और दुनिया जानती है कि टेंजेंट का मतलब क्या होता है, डेरिवेटिव। टेन थीटा का मतलब क्या होता है, क्योंकि डेरिवेटिव, यदि टेन थीटा का मतलब डेरिवेटिव होता है तो आप इसको और क्या बोल सकते हो, आप इसको बोल सकते हो राइट हैंड डेरिवेटिव। क्या बोलेंगे इसको, राइट हैंड डेरिवेटिव। और राइट हैंड डेरिवेटिव को शॉर्टकट में कैसे लिखेंगे, आर एच डी। ठीक, इतनी बात आपको समझ में आई होगी। यदि ये बात नहीं समझ में आई है तो हमारा जो कर्वेचर है ये क्या है, y बराबर एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स में x की जगह जैसे आप a रखोगे तो आपको इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट मिल जाएंगे। क्या मिलेंगे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट, तो आपको मिलेंगे a f of a।
इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट ये मिलेंगे। अरे भैया x की वैल्यू a लोगे तो f of x कैसे बदल जाएगा, f of a बदल जाएगा। ये x coordinate है, y coordinate. Same way में इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट आपको क्या मिलेंगे, इसके मिलेंगे आपको x plus sorry a plus h और f of a plus h, ठीक, ये आपको इसके कोऑर्डिनेट्स मिल गए। अरे x की वैल्यू a plus h है, x coordinate तो दिख ही रहा है, x coordinate दिख रहा है, ये आपकी y axis है, तो y axis में जो कोऑर्डिनेट मिलेगा वो आपका क्या मिलेगा, f of a, और ये वाला जो आपका कोऑर्डिनेट इसका जो मिलेगा, है ना, इसका ही निकाल रहे थे, सॉरी इसका, इसका, ठीक, तो ये क्या मिलेगा आपका f of a plus h। तो भैया आपके ये दोनों कोऑर्डिनेट मिल गए, इसके कोऑर्डिनेट है ए एफ ए और इस कोऑर्डिनेट के क्या है भैया ए प्लस एच और f of a plus h. तो जिस दिन मैं आपसे बोलूंगा, है ना, मैं निकाल रहा हूं आर एच डी, क्योंकि अभी मैं जो भी बात कर रहा हूँ वो राइट हैंड डेरिवेटिव यानी कि राइट हैंड टेंजेंट की बात कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे जो लिख रहा हूँ जरा ध्यान से देखिए, limit h tends to zero, ठीक, एच ये वाला डिस्टेंस है, जिस दिन ये जीरो हो जाएगा उस दिन ये टेंजेंट बदल जाएगा, सही बात है। राइट हैंड डेरिवेटिव का मतलब ये राइट हैंड टेंजेंट है ना, और राइट हैंड टेंजेंट को हम क्या बुलाते हैं, राइट हैंड डेरिवेटिव। तो जिस दिन एच जीरो, अभी एच जीरो की तरफ जा रहा है, जिस दिन एच पूरा स्मॉल हो जाएगा उस दिन ये पॉइंट इसके ऊपर लाई करेगा और हमें हमारी टेंजेंट मिल जाएगी, राइट हैंड टेंजेंट, जो कि राइट साइड से बनी है, ठीक। अब मैं इसमें जो लिखने वाला हूँ जरा ध्यान से देखिए, f of a plus h minus f of a upon में a plus h minus a. अब लोगों के कहानी ऊपर से निकल जाती है कि सर ये क्या लिख दिया, क्यों? क्योंकि उन्होंने छोटी क्लासेस में एक बात का ध्यान नहीं दिया, मैं उसको नेक्स्ट पेज में बताऊंगा। याद करिए, ये रहता था फंक्शन का ग्राफ, मान लीजिए ये रहा आपका फंक्शन का ग्राफ, ठीक, इस फंक्शन के ग्राफ से मैंने इस पॉइंट से ये टेंजेंट बनाया, ठीक, ये टेंजेंट बनाते थे, आपको याद आ रहा होगा, ठीक। इस पॉइंट का सपोज ये पॉइंट है आपका, आ, मान लीजिए कुछ भी एक्स वन नाम दे दिया, है ना, ठीक, और ऐसे ही या फिर इसका नाम एक्स टू दे दिया और इस पॉइंट का नाम मैंने दे दिया सपोज एक्स वन, ठीक। ऐसे ही मैंने यहाँ से भी ये लाइन ड्रॉ करी इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालने के लिए, तो आपको दिख रहा होगा एक राइट एंगल ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा होगा आपको, ठीक। अच्छे से बनाए तो आपको समझ में भी आए। ये देखिए, ये, ये, ठीक, ये रही आपकी कोई लाइन, इस लाइन में एक पॉइंट ये लिया हमने एक्स वन और ये पॉइंट लिया हमने एक्स टू, ऐसे ये पॉइंट आपका आ जाएगा वाई वन और ये पॉइंट आपका आ जाएगा वाई टू। मैंने सिर्फ टेंजेंट बनाई है, ठीक। ग्राफ मान लो ऐसा बना हुआ है, ये ग्राफ ऐसा बना हुआ है इस तरीके से कुछ, वो थोड़ा मिल गया, एक ही पॉइंट को छू के जा रहा है, ठीक। इसके लिए मैंने बनाया ये ग्राफ। तो आपको पता है ये लाइन को मैं थोड़ा एक्सटेंड कर रहा हूँ यहाँ तक, तो ये आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा। राइट एंगल ट्रायंगल यदि दिख रहा है आपको तो आपको ये पता चल रहा होगा कि यहाँ से लेके यहाँ तक की जो पूरी लेंथ है वो वाई टू है, और यहाँ से लेके यहाँ तक की जो पूरी लेंथ है वो वाई वन है। इसी तरीके से यहाँ से लेके यहाँ तक की पूरी एक्स टू और यहाँ से लेके यहाँ तक की पूरी लेंथ एक्स वन। तो यदि मैं कलर चेंज करके आपको समझाना चाहूँ कि क्या है, तो बताइए ये लेंथ कितनी होगी। तो ये लेंथ कितनी होगी, जब इस बड़ी वाली लेंथ में से ये वाली माइनस कर दूंगा, यानी कि x two minus x one. तो जो लेंथ यहाँ से लेके यहाँ तक की होगी वही लेंथ इस छोटे से एरिया की भी होगी, x two minus x one. Same way में इस बड़ी वाली लेंथ में से वाई वन माइनस कर दूंगा तो मुझे ये वाली लेंथ मिल जाएगी परपेंडिकुलर की, जो कि मेरी क्या निकलेगी y two minus y one, है ना। और आपको पता है इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या है, x one comma y one, और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या है, x two comma y two, दिख ही रहा होगा। और लेंथ भी आपको दिख गई y two minus y one. मेरे को इस टेंजेंट का क्या निकालना है, थीटा, मुझे थीटा निकालना है। तो थीटा निकालना है यदि मुझे, तो मैं उस थीटा का क्या लूंगा, टेन, यानी कि टेन थीटा। और टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है भाई साहब, ये दिख रहा होगा, ये रहा perpendicular y two minus y one, y two minus y one. और बेस की वैल्यू कितनी है भाई साहब, ये दिख रहा होगा x two minus x one. तो ये देखिए, ये आपको दिखा कोऑर्डिनेट्स, तो कोऑर्डिनेट आपको दिख रहे होंगे x one comma y one, x two comma y two. तो y two minus y one upon x two minus x one, इस तरीके से क्या निकालते थे, टेन थीटा। और यही क्या कहलाता है आपका डेरिवेटिव, यानी कि d y by d x, ठीक। और ये कैसे समझ में आएगा, आप में से कितनों को ये पता है कि डिफरेंशिएशन ऑफ कांस्टेंट फंक्शन, ये रही मेरी एक कांस्टेंट लाइन है ना, ये कांस्टेंट फंक्शन का ग्राफ है। तो कांस्टेंट फंक्शन है इसीलिए इसका, क्योंकि एंगल, क्या मैं इसका एक्स एक्सिस के साथ कोई एंगल ले सकता हूँ, नहीं, यहाँ पे थीटा कितना है, जीरो है, थीटा जीरो है, इसीलिए यहाँ पे इसका जो डेरिवेटिव है, डेरिवेटिव ऑफ कांस्टेंट फंक्शन भी कितना आता है, जीरो आता है। क्यों? क्योंकि आपका y कैसा है, एक कांस्टेंट फंक्शन है। तो कांस्टेंट फंक्शन का जो डेरिवेटिव वो क्या आता है, जीरो आता है। क्यों आता है? क्योंकि उसका हम स्लोप नहीं निकाल सकते। स्लोप हमेशा एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में निकलता है, और यदि निकलता है पॉजिटिव एक्स एक्सिस या नेगेटिव एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में निकालेंगे, सॉरी क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन में जब निकालेंगे, तो यहाँ पे हम एंगल ऐसे थोड़ी नापेंगे इस तरीके से, ठीक। यहाँ पे एंगल अभी भी जीरो है, इसको जब लाओगे, इसमें जब स्लोप देखोगे तो इसमें तो स्लोप है ही नहीं, इसलिए कांस्टेंट फंक्शन का जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, जीरो। रही बात वो छोड़ो, हम क्या समझाना चाह रहे थे कि टेन थीटा का फॉर्मूला आपको दिख गया y two minus y one upon x two minus x one. अरे वही काम तो यहाँ पे किया। देखिए इसके कोऑर्डिनेट कितने थे, f of a plus h minus f of a, वो लिखा, यानी कि y two minus y one, ठीक, और ये a plus h minus a यानी कि x two minus x one.
सेम चीज तो लिखी है मैंने। और limit h tends to zero आप समझ गए होंगे कि जैसे जैसे एच स्मॉल होता जाएगा ये पॉइंट इसमें बदल जाएगा, लाई करने लगेगा, ठीक। अब यहीं पे देखोगे तो ये माइनस का है और ये प्लस का है, तो जो फाइनल हमारे पास इक्वेशन निकल के आएगी वो क्या आएगी भाई साहब, limit h tends to zero f of a plus h minus f of a upon में क्या बचेगा एच, और हम इसी को राइट हैंड डेरिवेटिव बुलाते हैं, ठीक। ये समझ में आया होगा आपको। अब सेम वे में जैसे ये टेंजेंट को मैं और ज्यादा नीचे की तरफ फोर्स लगाऊंगा तो ये इस तरफ से मेरे पास सीकेंट तैयार हो जाएगी। या फिर आप इस फिगर को अब दूसरे नजरिए से देखें कि यहाँ पे हमने एक लाइन ली है, इस लाइन को मैं जैसे जैसे करता जाऊंगा, अब मैं लेफ्ट साइड से बना रहा हूं, लेफ्ट साइड से बनाऊंगा तो जो टेंजेंट बनेगी वो भी कैसे बनेगी, लेफ्ट हैंड टेंजेंट। और टेंजेंट का मतलब क्या होता है, डेरिवेटिव, ठीक, टेन थीटा का मतलब डेरिवेटिव होता है, यानी कि जो टेंजेंट बन के आएगी लेफ्ट हैंड टेंजेंट, उसके लिए हम क्या बोलेंगे, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, क्योंकि टेन थीटा का मतलब क्या होता है, डेरिवेटिव होता है, ठीक। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए जब हम निकालेंगे तो मैं यहाँ पे पॉइंट चलिए वहीं दूसरे वाले में बना देता हूँ। मान लीजिए ये मैं जल्दी से, ये हमारा ग्राफ था, ठीक, ये और ये पॉइंट आपका x बराबर a और ये x बराबर a plus h था। अब हम जिस पॉइंट पे बात कर रहे हैं वो x बराबर a minus H पे बात कर रहे हैं, ठीक, यानी कि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स अब आपको पता है क्या है भैया, इसके आ जाएंगे कोऑर्डिनेट्स a minus H और f of a minus h, और इसके कोऑर्डिनेट्स तो अभी भी पता है आपको a और f of a, ये इसके कोऑर्डिनेट हो गए। तो आपको पता है अब क्या करना है आपको, y two minus y one upon x two minus x one. तो यही हमारे पास लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है ना, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए क्या आ जाएगा, वही लिमिट, क्योंकि ये डिस्टेंस भी क्या है, h है, h जैसे ही जैसे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, limit h tends to zero. तो f of a minus h minus f of a upon में क्या आ जाएगा भाई साहब, a minus h minus का a, ये दिख ही रहा होगा आपको, बिल्कुल वही y two minus y one upon x two minus x one. तो यहाँ पे भी दिख रहा होगा ये प्लस का है और ये माइनस का है, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जो हमारे पास लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला निकल के आया है वो है limit h tends to zero f of a minus h minus f of a upon में माइनस एच, और इसको माइनस एच ही रहने दीजिएगा तो ही ये काम करेगा, ठीक। तो इस तरीके से आपको समझ में आया होगा कि कैसे हमने लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव डिफाइन किया। यदि ये बात समझ में आई है तो आगे बात करते हैं, ठीक। आगे क्या बात करेंगे सर, देखिए DIFFERENTIABILITY का मतलब एक और बात होती है, DIFFERENTIABILITY implies unique tangency, unique tangency. अब सर ये कौन सी बात कर दी है आपने, सुनिए, हम सब जो भी बातें कर रहे हैं हम टेन थीटा को लेके ही बातें कर रहे हैं, ठीक। यूनिक टेंजेंसी क्या होती है? यूनिक टेंजेंसी कहने का मतलब ये है, कि मान लीजिए ये मैंने एक ग्राफ बनाया, ठीक, ये रहा मेरा मान लीजिए ग्राफ, ऐसा कुछ बना दिया, ये रहा वो पॉइंट, इस पॉइंट से ये, ठीक, थोड़ा एक मिनट, ये मैंने एक लाइन बनाई। बताइए, अच्छा पहली बात तो ये बताइए एक लाइन है कि दो लाइन है, है ना? तो अब आप लोग डाउट में आ रहा होगा आपको, ये दो लाइन है, कुल मिला के कितनी लाइन है? दो, एक ये इधर वाली लाइन और एक ये इधर वाली लाइन, ठीक। जब इसका मैं स्लोप निकालूंगा, जब मैं इसका स्लोप निकालूंगा तो आपको पता है ये राइट हैंड डेरिवेटिव निकलेगा और ये लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकलेगा, और इस पूरी का स्लोप सेम है, इसलिए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव कैसे आएंगे? सेम आएंगे। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और right hand derivative at x बराबर ए पे कैसे आएंगे? सेम आएंगे, इसीलिए हम बोलेंगे कि इसका स्लोप भी कैसा है? सेम है। स्लोप सेम है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव कैसा है? सेम है। तो ये जो फंक्शन था हमारा y बराबर एफ ऑफ एक्स, ये इस पर्टिकुलर पॉइंट पे कैसा है? डिफरेंशिएबल है साहब, कैसा है? डिफरेंशिएबल। इतनी बात समझ में आई आपको? क्यों? यहां पे कुल मिला के कितनी टेंजेंट्स हैं? दो टेंजेंट्स हैं। कितनी? दो टेंजेंट्स, ठीक। लेकिन वो दो टेंजेंट कितनी टेंजेंट होने का एहसास दिला रही है? सिर्फ एक टेंजेंट, सिंगल वन टेंजेंट, जिसका स्लोप भी कैसा है? सेम है, दो, पर वो दोनों एक टेंजेंट होने का एहसास दिला रही हैं। और एक का मतलब ही होता है क्या? यूनिक, यूनिक टेंजेंसी, यानी कि किसी एक पॉइंट में एक ही टेंजेंट का होना उस फंक्शन के डिफरेंशिएबल होने की निशानी होती है। मैंने बहुत ही सटीक लाइन बोली है साहब, ठीक। किसी भी एक पॉइंट पे एक ही टेंजेंट का होना उसकी DIFFERENTIABILITY की निशानी होती है, यानी कि वो फंक्शन का डेरिवेटिव संभव है, यानी कि उस फंक्शन का d y by d x निकालना संभव है। ऐसा थोड़ी होगा कि आपको कोई फंक्शन दे दो और आप उसका d y by d x निकाल दो, नहीं, वो जो आप पढ़ रहे हो ना उन सबकी इसी तरीके से पहले चेक किए गए। भाई पता तो होना चाहिए कि आप उस फंक्शन का मान लीजिए डेरिवेटिव निकालने बैठे, अब आपको पता नहीं और आप कुछ भी निकाल रहे हैं। यदि किसी फंक्शन का डिफरेंशिएशन पॉसिबल है, जब ये बात आपको पता होगी तभी तो आप उसको डिफरेंशिएट कर पाओगे, तभी तो आप उसका डिफरेंशिएशन कर पाओगे। तो DIFFERENTIABILITY आपको वो काबिलियत देता है कि ये पहले फंक्शन को पढ़ लेता है, फंक्शन को बता देता है कि वो फंक्शन का डेरिवेटिव पॉसिबल है या नहीं, उसके बाद ही हम उसका डेरिवेटिव निकालते हैं, ठीक। और डेरिवेटिव एट अ पॉइंट हमें मिल जाता है। इतनी बात समझ में आई? तो दो टेंजेंट जो एक टेंजेंट होने का एहसास दिलाएं, यानी कि किसी भी एक पॉइंट में एक टेंजेंट का होना ही उस फंक्शन के डिफरेंशिएबल होने की क्या होती है? निशानी। तो सर और भी कोई तरीका है क्या कि दो टेंजेंट दिखेंगे? हाँ दिखेंगे। आपने y बराबर मॉड साइन x सुना होगा, ठीक, या फिर मैं अभी सिर्फ y बराबर साइन x की बात करता हूँ, y बराबर साइन x। तो y बराबर साइन x का ग्राफ कुछ इस तरीके से जाता है भाई साहब, कुछ इस तरीके से ऐसा चलता रहता है इधर भी, ठीक, ऐसे इधर भी। जब मॉड लग जाता है तो मॉड यानी कि उसका ये नेगेटिव पोर्शन पूरा का पूरा हट जाता है, ठीक, नेगेटिव पोर्शन हट जाता है। और नेगेटिव पोर्शन हटने के साथ साथ ये जो कर्व है ये भी कैसे बदल जाता है? पॉजिटिव में बदल जाता है। बात समझ में आई? यानी कि ग्राफ मॉड साइन एक्स का कुछ इस तरीके से दिखता है, इस तरीके से, ठीक। अब मैं बात कर रहा हूं मान लीजिए इस पर्टिकुलर पॉइंट की, तो इस पॉइंट से मैं टेंजेंट निकाल रहा हूं भैया, तो ये देखिए एक ये रही टेंजेंट और एक ये रही टेंजेंट। आप देखेंगे तो ये टेंजेंट आपकी क्योंकि राइट हैंड से निकले तो ये राइट हैंड डेरिवेटिव, और ये टेंजेंट आपके लेफ्ट हैंड पे है तो ये लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, और ये दोनों ही इक्वल नहीं है क्योंकि ये दो अलग अलग टेंजेंट होने का आपको अलग एहसास दिख रहा है, अलग दो टेंजेंट दिख रहे हैं। इसी को आम आदमी की भाषा में या फिर लेमैन लैंग्वेज में, लेमैन लैंग्वेज में आप लोग इतने दिनों से LIMITS ऑफ CONTINUITY पढ़ रहे हैं, उनमें भी मैंने बताया है, लेमन लैंग्वेज में कहा जाता है नो शार्प, यानी कि ग्राफ में किसी भी तरीके का शार्प नहीं आना चाहिए या कॉर्नर पॉइंट नहीं आना चाहिए। कॉर्नर पॉइंट है, कॉर्नर पॉइंट है यानी कि शार्प आ गया, अब उस कॉर्नर पॉइंट से कहीं भी जा सकता है और कहीं भी जा सकता है तो दो अलग-अलग टेंजेंट भी बना सकता है, ठीक। तो याद रखना डिफरेंशिएबल होने के लिए जिस पॉइंट पे बात कर रहे हो वो पॉइंट, पहली बात तो कॉर्नर पॉइंट नहीं होना चाहिए, है ना, यानी कि शार्प नहीं आना चाहिए। अब उसी चीज को हम ऐसे लिखते हैं कि दो टेंजेंट आपको कैसा इंप्लाई करे, एक टेंजेंट का, लेकिन यदि ऐसा लिखा हुआ है टू डिफरेंट टेंजेंट्स, है ना, two different tangents at single point, तो अब ये आपको क्या इंप्लाई करेगी, इतनी बात तो अब आप सब में समझ में आ गई होगी, नॉन डिफरेंशिएबल, नॉन डिफरेंशिएबल यानी कि उस फंक्शन का डेरिवेटिव संभव नहीं है उस पर्टिकुलर पॉइंट पे। अब इसी तरीके से जैसे मान लीजिए मैंने बोला y बराबर मॉड x, ठीक, मॉड x, यदि आप देखें तो मॉड x का ग्राफ आप सबने पढ़ा होगा, ये कुछ इस तरीके से आता है और इधर को निकल जाता है, ठीक। तो ये रहा आपका पॉइंट x बराबर जीरो, यहाँ पे x भी जीरो है y भी जीरो है, तो x बराबर जीरो पे आप देख रहे हैं शार्प आ रहा है, दो दो टेंजेंट, इस पॉइंट पे दो टेंजेंट दिख रही है, एक टेंजेंट ये रही और एक टेंजेंट ये रही, तो दो टेंजेंट होने का जो एहसास है वो बताता है कि वो फंक्शन उस पर्टिकुलर पॉइंट पर डिफरेंशिएबल नहीं है। इसीलिए आपने देखा होगा y बराबर mod x is non differentiable, यानी कि इसको डिफरेंशिएट नहीं किया जा सकता कौन से पॉइंट पे, एट x बराबर जीरो पे। क्यों? क्योंकि x बराबर जीरो पे, आप देखेंगे तो इसका जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है और जो राइट हैंड डेरिवेटिव है, जो राइट हैंड डेरिवेटिव और जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव वो कैसे हैं, अनइक्वल है, इक्वल नहीं है, ठीक। यानी कि फंक्शन x बराबर जीरो पे नॉन डिफरेंशिएबल है। इतनी बात आपको समझ में आई होगी मेरे ख्याल से। तो ये DIFFERENTIABILITY की खासियत है कि कैसे आप समझेंगे कौन डिफरेंशिएबल है और कौन डिफरेंशिएबल नहीं है, ठीक। हम कहाँ पे थे, तो कुछ नोटेशंस पे बात कर लें आज के लिए, बस इतना ही अभी फिलहाल। नोटेशंस, ठीक, नोटेशंस हमने जो सीखे उन बातों का आपको ध्यान रखना है। कौन कौन सा भैया, कि पहली चीज, जब आप राइट हैंड डेरिवेटिव बुला रहे हैं तो राइट हैंड डेरिवेटिव का मतलब क्या होता है, limit h tends to zero f of a plus h minus f of a upon में एच। और इस चीज को और कैसे लिखा जाता है, एफ डैश ए प्लस, इस चीज को ऐसे भी लिखा जाता है। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की जब हम बात करते हैं तो limit h tends to zero f of a minus h minus f of a upon में माइनस एच, ये माइनस रहना जरूरी है। इसको हम कैसे लिखते हैं, एफ डैश ए माइनस। और यदि कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है यानी कि एफ डैश ए प्लस है ना और आपका एफ डैश ए माइनस, ये किसके बराबर आ जाए, एफ डैश ए के बराबर आ जाए। देखो इसका फॉर्मूला इसका फॉर्मूला है, इसका कोई फॉर्मूला नहीं होता, नो फॉर्मूला अवेलेबल है ना, इसका कोई फॉर्मूला नहीं होता। ये इन्हीं दोनों की आ, काम चलाता है, इन्हीं दोनों का फॉर्मूला ले लेके काम चला लेता अपना। ठीक, ज्यादातर हम राइट हैंड डेरिवेटिव को लेके चलते हैं। ठीक, यानी कि जब एफ डैश ए की बात करते हैं तो हम उसको राइट हैंड डेरिवेटिव कंसिडर कर लेते हैं, पर ऐसा कोई जरूरी नहीं, वो इन दोनों को बारी बारी क्वेश्चन के अनुसार चेंज करता रहता है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव। तो इसका कोई वैसे फॉर्मूला नहीं होता। यदि फॉर्मूला देखना चाहते हो तो हाँ, जैसे इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, है ना, कैसे लिख दे, मान लीजिए मैंने इसको लिखा एफ डैश ए बराबर f of x minus f of a upon में x minus a where limit x tends to a। ठीक, इस तरीके से लिखा। जिस दिन x a हो जाएगा, सपोज करिए x की जगह आपको a put करना है, तो आप जैसे ही x की जगह a put करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, f of a, तो f of a minus f of a क्या आ जाएगा, जीरो। और यहाँ पे a रखेंगे तो a minus a क्या आ जाएगा, जीरो, और जीरो बाय जीरो कौन सा फॉर्म बन जाएगा, इनडिटर्मिनेट फॉर्म बन जाएगा, है ना, इनडिटर्मिनेट फॉर्म बन जाएगा। बोले सर ये तो फिर गलत हो जाएगा फॉर्मूला। नहीं नहीं, सुनिए, जैसे इनडिटर्मिनेट फॉर्म बनता था तो लिमिट हमको एक रूल सिखाती थी, एल हॉस्पिटल रूल, याद होगा, है ना। इसका इलाज करेंगे हम, इलाज कैसे करेंगे, हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे, डिफ्रेंशिएशन न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो जैसे ही डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये क्या बन जाएगा आपका, एफ डैश एक्स, ठीक, और ये क्योंकि कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा। एक्स का मतलब क्या हो जाएगा वन, और ए का क्या हो जाएगा जीरो। इतनी बात समझ में आ रही हो। और यहाँ पे क्या चल रहा है आपका limit x tends to a, ये लिखा हुआ, और यहाँ पे लिखा हुआ एफ डैश ए, ठीक। और यहाँ पे लिख रहा हूँ एफ डैश ए बराबर हमें क्या मिल जाएगा, देखिए यहाँ पे तो सिर्फ क्या बचा आपके पास, limit x tends to a, ये बचा आपका एफ डैश एक्स, ये क्या बचा एफ डैश एक्स, ठीक, और ये तो जीरो हो गया तो उसको लिखने की जरूरत नहीं, अपॉन में बचा वन तो वो भी लिखने की जरूरत नहीं है। जैसे ही मैं लिमिट सब्सटीट्यूट करूंगा, on substituting the limit, on substituting the limit, तो जैसे ही आप लिमिट सब्स्टिट्यूट करोगे, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एफ डैश ए बराबर, जैसे x की जगह क्या रखेंगे a, तो ये भी किसका आ गया, एफ डैश ए, देखिए आ गया ना, सेम आ गए, राइट साइड और लेफ्ट साइड सेम आ गए। तो इस तरीके से आप इसको देख सकते हो एफ डैश ए। हालांकि एफ डैश ए का कोई फॉर्मूला नहीं होता, हाँ, पर बहुत जगह ये यूज होता है, बहुत जगह ये यूज होता है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई होगा कि डिफरेंशिएबल क्या होता है। किसी फंक्शन के DIFFERENTIABILITY का मतलब होता है कि ग्राफ में शार्प ना आना, उस एक पर्टिकुलर पॉइंट में दो टेंजेंट का ना होना, यूनिक टेंजेंसी का होना, ठीक, और साथ में left hand derivative, right hand derivative और एफ डैश ए तीनों का एग्जिस्ट करना, फाइनाइट नंबर आना, ठीक, ये सारी बातें आपको बताएंगी कि वो फंक्शन डिफरेंशिएबल है कि नहीं। और डिफरेंशिएबल होने का मतलब क्या है कि उस फंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, ठीक। होप सो आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्वेश्चंस के रिगार्डिंग बात करेंगे, ठीक। Thank you.